हेलो, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। VR NEWS में फिर एक बार आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज फिर एक बार हमारे साथ मौजूद है AIMPOLITICALPARTY के founder cum national president mister Mohd Naeem Shaikh sir. और आज का हमारा एपिसोड का टॉपिक है, SUPREME COURT ने पुलिस ऑफिसर से कहा है कि आप अरेस्ट मत करो, क्योंकि आप इसीलिए अरेस्ट मत करो क्योंकि आपके पास में पावर है। क्या है पूरा मामला, आइए जानते हैं नईम सर से।
हर एक बात पे कहते हो कि तुम कि तू क्या है। हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है। तुम ही कहो कि ये अंदाज़ गुफ्तगू क्या है। कैसे हो दोस्तों? 1960 में बी आर चोपड़ा के प्रोडक्शन और डायरेक्शन में एक फिल्म बनी थी कानून। राजेंद्र कुमार, अशोक कुमार, नंदा, महमूद, जीवन, ओम प्रकाश, और ये एक सस्पेंस थ्रिलर फिल्म थी और बहुत ही मशहूर फिल्म थी। इसका प्रीमियर मुंबई के मिनर्वा सिनेमा में हुआ था और प्रीमियर के बाद जब इस फिल्म के हीरो राजेंद्र कुमार बाहर निकल रहे थे तो एक गरीब आके उनका पैर पकड़ लेता है कि वकील साहब आप ही हो, आप ही हो जो मेरे बच्चे को कानून से बचा सकते हैं, मेरे बच्चे को जेल से रिहा करा सकते हैं। राजेंद्र कुमार को बहुत टाइम लगा उस गरीब को मनाने में कि भाई मैं वकील नहीं हूँ, मैं तो इस फिल्म का हीरो हूँ जिसने एक वकील का रोल किया। तो ये थी वो हकीकत कि जब मेहनत और लगन से काम किया जाए तो उसका नाम होता है। वो थ्रिलर फिल्म में जो जज था वही मर्डरर था और ये काफ़ी मकबूल फिल्म थी। तो आज का टॉपिक भी हमने जो चुने हैं कि कैसे SUPREME COURT ने आदेश दिया है हिंदुस्तान की पुलिस को कि आप अपने पावर का गलत इस्तेमाल ना करो और बिला वजह मासूम शहरियों को अरेस्ट ना करो। According to Hindustan Times dated twentieth August 2021, इसमें क्लियर कट बताया गया है कि SUPREME COURT ने इंडियन कॉप्स, हिंदुस्तान की पुलिस से कही कि आप बिला वजह सिटीज़न को अरेस्ट ना करो जबकि आपके पास पावर है या आप अरेस्ट कर सकते हैं। SUPREME COURT ने यह भी बताया कि किसी भी सिटीज़न को अगर आप अरेस्ट करते हो तो उसको बेशुमार, बेहिसाब उसकी इमेज टार्निश होती है, उसका सेल्फ रिस्पेक्ट, रिपुटेशन ख़राब होती है। और साथ ही साथ SUPREME COURT ने यह भी कहा कि अगर चार्जशीट जमा हो रही है उसके बावजूद भी अगर अक्यूज पर्सन आपको कॉपरेट कर रहा है तो बिला वजह उसे अरेस्ट करके जेल में ना ठोसा जाए। Personal liberty is an important aspect of our constitutional mandate, ये कहना है bench of justice Sanjay Kishan Kaul और ऋषिकेश रॉय का। वो ये भी कह रहे हैं कि while disapproving of the practice of arresting people in criminal cases even when investigation can be completed without sending the accused to jail. उनका ये कहना है कि अगर इन्वेस्टिगेशन बराबर चल रहा है तो उसमें क्रिमिनल केसेस के मुतालिक और इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो सकता है without sending the accused to jail, तो बिला वजह उन्हें जेल में ना ठोसा जाए।
नईम सर, कोर्ट ने ये किस मामले को लेके कहा है?
किस्सा कुछ यूँ है कि 2014 में एक आदमी और 83 अदर्स ने के ऊपर केस रजिस्टर्ड हुआ था चीटिंग और फॉर्जरी का उत्तर प्रदेश में, और पिछले 7 साल से यह आदमी को उत्तर प्रदेश पुलिस ने अरेस्ट नहीं की थी। तो अब वो इन्वेस्टिगेशन में वो रिज्यूम किया, ज्वाइन किया और अभी पुलिस जो है वो चार्जशीट जमा करने जा रही थी। तो इसलिए पुलिस जो है उत्तर प्रदेश की इस आदमी को जो फॉर्जरी और चीटिंग का केस उसमें अरेस्ट करने वाली थी, तो ये इलाहाबाद कोर्ट भागा। इलाहाबाद कोर्ट भागा कि मुझे अरेस्ट ना किया जाए, लेकिन इलाहाबाद कोर्ट ने 9 जुलाई को एक ऑर्डर दिया कि हम आपको कोई प्रोटेक्शन नहीं दे सकते, अब आपको प्रोटेक्शन चाहिए तो आपको एपेक्स कोर्ट में जाना पड़ेगा। न्यूज़पेपर में आगे बताया गया है कि कोर्ट ने बताया है कि the court was empathetic that a distinction must be made between the exercise of the power to arrest and the justification for the exercise of this power. यानी कि अगर पुलिस ऑफिसर कोई अक्यूज को अरेस्ट करता है तो वो तो उसके पावर में है, वो अरेस्ट कर सकता है, लेकिन प्रॉपर जस्टिफिकेशन होना चाहिए। जो उसने अपने पावर इस्तेमाल किया है अक्यूज के खिलाफ, उसका प्रॉपर जस्टिफिकेशन होना चाहिए। न्यूज़पेपर में बताया गया है कि कोई भी सिटीज़न अगर अरेस्ट होता है तो उसको बेशुमार, बेहिसाब उसको ज़ख्म महसूस होते हैं उसकी रिपुटेशन पे, उसकी सेल्फ स्टीम पे। कोर्ट ने यह भी कहा है कि अगर ऑफिसर को ऐसा लगता है कि अक्यूज जो है वो ड्यूरिंग द इन्वेस्टिगेशन भाग नहीं जाएगा, फरार नहीं होगा, और अगर कोई भी सम्मन उसको भेजा जाता है तो उसे लेने से इनकार नहीं करेगा, तो फिर क्या वजह है अक्यूज पर्सन हर तरीके से केस में कोऑपरेट कर रहा है, तो क्या वजह है अक्यूज को अरेस्ट करके जेल में डाला जाए। न्यूज़पेपर में यह भी बताया गया है कि काउंसिल ऑफ यूपी गवर्नमेंट, उन्होंने टॉप कोर्ट को बताया है कि जैसा कि ट्रायल कोर्ट का आदेश है कि accused must be in jail while submitting the chargesheet, तो under section 170 criminal procedure code CrPC, इसके तहत अक्यूज को जेल में होना चाहिए, ये ट्रायल कोर्ट का आदेश है। तो यहाँ पे मैं एक सच्चा वाक्य आपको बताना चाहता हूँ कि मुंबई में in the month of May 2020 जब कोरोना चालू हुआ था, उसके महज दो महीने के अंदर ही चार भाइयों पे एक लेडी ने एफआईआर रजिस्टर्ड की अंडर सेक्शन 354 आईपीसी। और उन चार भाइयों में एक भाई मेरे पास आया, उसने मुझे पूरी डिटेल में समझाया कि हम चार भाइयों में दो भाई तो घर पे मौजूद ही नहीं थे, वो एरिए में मौजूद ही नहीं थे, दोनों बाहर थे। तो उसके बावजूद भी लोकल पुलिस ने इन चारों पे एफआईआर ली अंडर सेक्शन 354 आईपीसी। मैंने जब ये दास्तान सुना तो मैं बोला ठीक है, अगर आप दोनों मोहल्ले में थे ही नहीं, एरिया में थे ही नहीं, तो आप पे तो एफआईआर बनता ही नहीं है, मगर लोकल पुलिस ने बना दिया था। यहाँ तक कि उनका जो फैमिली एडवोकेट था वो भी यही कह रहा था कि मैं आप लोगों को एंटीसेप्टिक बेल दिला दूंगा, लेकिन मैं इस पे नड़ गया। मैं बोला जब आप मौके वारदात पे थे ही नहीं, ना आपका सीसीटीवी में कोई फ़ोटो आ रहा है, ना आपका लोकेशन आ रहा है मोबाइल के तहत, तो आप पे एफआईआर कैसे हुई? मैंने ही पूरा कॉरस्पॉन्डेंस किया, मैंने ही सारे सीसीटीवी फुटेज को खंगाल के, उसका सीडी बना के, पेन ड्राइव बना के मैंने डिप्टी कमिश्नर पुलिस के सामने उसको अपेयर किया, एक बार, दो बार, तीन बार। और जब पूरी हकीकत खुली तो वाकई में उसके दो भाई एरिए में थे ही नहीं। उसके बावजूद ये लेडी ने चारों भाइयों पे ये इल्ज़ाम लगाई थी। बिल आखिर लोकल पुलिस ने इन चार भाइयों में से दो भाई का नाम डिलीट करिए एफआईआर में से, क्योंकि वो मौके वारदात पे थे ही नहीं। At the end SUPREME COURT ने ये कहे है कि ये जो अपेलेंट है इसने इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन किया है, इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो चुकी है, इन्वेस्टिगेशन सात साल बाद कंप्लीट हुई एफआईआर रजिस्टर्ड होने के, इसलिए SUPREME COURT can think of no reason why at this stage the accused, the appellant must be arrested before the charge sheet is taken on record. तो इस तरीके से एक बहुत बड़ा एहसान किया है SUPREME COURT ने सिटीज़न ऑफ इंडिया के। खुदा हाफिज़।
तो ये थे हमारे साथ AIMPOLITICALPARTY के founder cum national president mister MOHDNAEEMSHAIKH sir. अगर आपको हमारी न्यूज़ पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।